है गैस देखिए आज हम डिसकस करेंगे विप्रो के बारे में देखो विप्रो एक बहुत ही अच्छा और बहुत बड़ा मल्टी बगर स्टॉक था यह दुनिया को पताया क्योंकि इसने केवल 10,000 रुपे से 800 क्रोड बना दिया कितने केवल 10,000 रुपे से इसने 800 क्रोड बना कितना परसंट यह गिर चुका है उपर से नीचे तक परसंटेज में अगर हम देखेंगे तो यह स्टॉक उपर से नीचे तक तो भाई 46% हो यह पूरी तरीके से फ्लैट दिख रहा है कि गिरिया और कहीं पर भी नहीं पता चल रहा है कि यह स्टॉक का गिरावट रुक चु को मिला और पिछले पांच सालों में यह स्टॉक देखे है दोसो धाइसो परसंट अक का रिटन दिया था अब यह 50-60 परसंट तक का मतलब जो उल्टा नगिटिव रिटन में देखने को मिल रहा है तो विपरो के रिजल्ट के बारे में पहले हम जान लेते हैं यहां पर दे रेवन्यू कितना जनए यहां तो इस बार कंपनी ने 22540 करोळ का रेवन्यू जनेर किया था और पिछले बार कंपनी ने 以 तो सब्तमर में 19,600 करोड कमाया गया था लेकिन इसमें से केवल 15,499 करोड जो इन्हों ने खर्च किया था तो expenses अगर हम देखते हैं तो expenses बड़ा है और उसके साथ साथ अगर हम देखते हैं तो operating income देख लेते हैं तो अभी 3,900 का है और पिछले बार अगर देखो तो 4,170 करोड का था मतलब पिछले बार जादा था इस बार और कम हो गया हाला कि और ज्यादा बढ़ना चाहिए था यहाँ पर अब उसके साथ साथ जो यहाँ पर आ जाता है depreciation वगर है depreciation का मतलब क्या होता है बहुत सारी चीज़े होती है जो घट जाती है तो पहले भी depreciation सेम था अभी भी depreciation ठीका कोई दिक्कत के बात नहीं है लेकिन profit after tax की बात आ जाती है तो भाई 2,656 करोड का profit है और पिछले बा के सेम quarter से भी कम था बीच में यह जो label बनाये company ने तो company के देखो क्या होता न कि एक मतलब जब एक लोगों को higher test दे दोगे न तो उसके बाद उनको lower test लेने का मज़ा नहीं होता अगर किसी का मान लेता है कि 50,000 का salary कर दो किसी इंसान को बोल दो कि आपका 50,000 का salary है अब उसक खुज रहेगा खुज रहेगा तो यही चीज होती है क्या कि पहले आपने higher test दे दिया मतलब जो estimate किया जाता है इंसान क्या कर लेता कि अगर मैं 50,000 का माँगो तो इतना खर्च करूँगा इतना वहा दूँगा इतना saving करूँगा इतना invest करूँगा तो पहले से दिमाग काम कर लेता है उसके हिसाब से calculation होता है लेकिन जब उसका income हो जाता है तो सारी जगे पे जहां जहां वह अपना plan कर रखाता है सारा plan उनको cancel करना पड़ता है और future में जो plan बनाया जाता है उसमें भी थोड़ा बहुत मतलब क्या होता है कि डरसा होता है और इसी वज़े से देख company cable 4.85 के बाज़ो में देखने को मिला मतलब earning per share भी गिरा है चारो तरप से और सबसे बड़ा जो goal माल देखने को मिला है अजीम प्रेम जी नहीं विप्रो को आज के rate में इतना बड़ा बना है लेकिन अजीम प्रेम जी ही मतलब मैं आपको बता दूं कि बार बार विप्रो क को बेच रहे हैं मतलब बहुत सकते हो कि विप्रो जिसके ओपर depend है मतलब जिसके वज़े से विप्रो आज की rate में यहां आ चुका है वही इंसान बार बार विप्रो को बेच रहा देख सकते है recent sold में आपको बताया जा रहा यह आपको बताया जा रहा हाला कि पिछले quarter में भ इसको बेचा गया है यहां पर आगर आप देखोंगे तो विप्रो को ही बेचा गया था तो बार बार यह अपनी हिस्टेदारी थोड़ा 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 करके यह अपना घटा रहा है और उसके बाद देखें बेचने के बाद यहां बहुत किस टाइप के स्टॉक चe Ce से आपको पता चल लागा यह है इस्ट्री आपको ढूनना पड़ेगा और पता लगाना पड़ेगा आपको देखिए विप्रो का जो मार्केट कैप है वो कितना है 2.1 लाक करोड लेकिन 1.5 लाक करोड से भी ज्यादा आजीम प्रेम जी ने तो इनका खरीद के होल्ड कर रखा शेयर्स को इतना जादा ठीक है तो वही सारा मतलब समझो कि कंपनी मतलब एक बड़े क्या बोलता है मनेजमेंट के उपर ही डिपेंड है और उसके साथ साथ यह तो ठीक है इन्होंने तो बेचा बेचा लेकिन साथ में फॉरेन वालों ने भी मतलब बहती घंगा में हांद दो लिए यहां पर देखो पिछले क्वाटर और इस क्वाटर से अगर आप चाहो तो मैच करना चाहती हो तो देख लो यहां पर यहां पर तो फॉरेन वालों ने भी देखो 6.95 परसंट था वहां से बेच के 6.58 परसंट कर लिया हाला कि फॉरेन वाले कंटिन्यू बेचते ओ तो पर्मोटर भी अब थोड़े कदम करके पीछे हटना स्टार्ट कर रही है यहां पर मीन आपको बता है ना पर्मोटर देखो मार्च की बात कर लेते तो इन पास कितना था दिसम्बर की बात कर लेते यहार क्या बात करूँ सब्तम्बर से देख लेते अँग मैं बार 72.96 है मतलब मैंने बोला था ना पीछले quarter में भी इन्होंने कुछ बेचा है करके तो यही है यहाँ पर देख लो तो यह भी बेच रहा है फॉरन वाले भी बेच रहा है हलाकि domestic वाले उन्हें अब देखो company की बात करते हैं तो यह तो ठीक है लेकिन उसके साथ साथ infosys के बारे में जान लो infosys infosys के management ने क्या क्या है infosys के management ने बाए बाए कि साथ साथ यहाँ पर देखो गए तो date यह देखो data के साथ देखो पर्मोटर्स ने भी अपने हिस्सेदारी बढ़ा दी देखो पर्मोटर्स ने भी 13% से 15% कर लिया ना यहाँ पर foreign वालों ने देखो तो यहाँ पर 31% से 36% यहाँ पर कर लिया है और उसके साथ साथ अगर आप देखो तो domestic वालों ने भी 18% से 32% कर लिया लेकिन विपरो में किसे ने खरीदा क्या पर मोटर्स भी माल बेच रहे हैं foreign वालों भी माल बेच रहे हाला कि foreign वाले मैं आपको बता दूँ कि एक important होता है क्योंकि बाहर चापैसा आता ना बागे तो domestic वाले हैं और सारा माल खरीद कौन रहा है पब्लिक त इससे यह पता चलता है कि Infosys का fundamental और cash flow बहुत मतलब strong है Infosys का और Wipro का देखोगे तो थोड़ा बहुत weak है weak है मतलब इन दोनों को अगर आपस में compare करते हैं एक दूसरे से देखते कि कौन बेस्ट है तो Infosys इस label पर best दिख रहा है हलाकि Infosys में उतना ज़्यादा गिरावाट भी नहीं हुआ सोचके Infosys में सबसे ज़्यादा विप्रो भी गिरा है तो यह तरीके से अगर हम देखते हैं तो वहाँ पर मतलब की foreign वाली की exposure भी बहुत ज़्यादा आ रहा है आज click date में buyback भी किया गया है तो आप देखो आप को एक दो साल रुपना पड़ जाए और अगर आप स्टॉक मार्केट में नहीं हो तो अपने डिमेट अकॉन एंजल में open कर सकते हूं जहां पर आपका डिमेट अकॉन बिल्कुल फ्री डेलेवरी चार्ज इस फ्री क्यों 20 रुपीज लगेगा वो भी इंट्राडेमें डिस